हेलो डियर स्टूडेंट, हम कंटिन्यू कर रहे हैं class seventh science chapter nine soil. Previous videos में जो था हम डिफरेंट लेयर ऑफ सॉइल के बारे में डिस्कस कर रहे थे, uh, जिसमें हमने एक एक्सपेरिमेंट करके देखा था कि सॉइल में क्या-क्या सब्सटेंस होते हैं और वो कैसे होते हैं। उसके बाद हम जो है horizon of soil, soil profile के बारे में देख रहे थे। मैंने आपको जनरली बताया था कि सॉइल प्रोफाइल जो है वो कैसी होती है, हम उसी को कंटिन्यू करते हुए आगे देख रहे हैं। अगर आपने हमारा प्रीवियस वीडियोस नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल Brajesh Bagdi पे जाके वो वीडियो देख सकते हैं। साथ ही साथ यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एवं वीडियो को शेयर करें और बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिलती रहे। हम आगे स्टार्ट करते हैं। We usually see the top surface of the soil, not the layers below it. ये मैं आपको बता चुकी थी कि जहाँ कुआँ या ये सब जो हो रहा होगा, है ना, हाँ, वहाँ पर जो है आप ये सॉइल का जो लेयर है वो देख सकते हैं। उसके आगे the upper most horizon is generally dark in colour as it is rich in humus and minerals. जो अपर मोस्ट लेयर होती है सॉइल की वो कैसे होती है, डार्क होती है कलर में। क्यों? क्योंकि ये ह्यूमस एंड मिनरल्स में से रिच होती है, है ना। इसमें quantity of minerals and humus ज़्यादा होती है। The humus makes the soil fertile and provides nutrient to growing plants. मैंने आपको कल भी बताई थी ये बात हमारे लास्ट वीडियो में कि जो, अ, ह्यूमस है, ह्यूमस क्या होता है, सॉइल के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इससे फर्टिलिटी या प्रोडक्टिविटी जो होती है सॉइल की वो बढ़ जाती है। This layer is generally soft, porous and can retain more water. ये जो लेयर होती है सॉफ्ट होती है, पोरस होती है, मतलब इसमें आपको पोर्स सब दिखाई देंगे और वाटर को होल्ड कर सकती है। It is called the top soil और द ए होरिजन। ये देखिए हम इसे क्या कहते हैं, टॉप सॉइल या ए होरिजन। ये जो ए होरिजन दिखाई दे रहा है ये टॉप लेयर ऑफ सॉइल होती है। ठीक है, अब इसके आगे हम देखें, this provide shelter for many living organism such as worms, rodents, moles and beetles. ये जो है, अ, बहुत सारे ऑर्गेनिज्म के लिए उनका घर होती है, जैसे वर्म्स, अर्थवॉर्म है या दूसरे तरह के इस तरह के रोडेंट्स, चूहे होते हैं, ये सब इनके लिए है ना। बीटल्स, छोटे-छोटे कीड़े वगैरह होते हैं, इन सब के लिए ये उनका घर होती है। The roots of small plants are embedded entirely in the top soil. जो छोटे पौधे होते हैं उनकी रूट्स जो रहती है वो पूरी तरह टॉप सॉइल में ही रहती है, उसके नीचे नहीं जाती है। ठीक है, तो ये जो है ये क्या कहलाती है, टॉप सॉइल, और हमने उसमें देखा कि क्या-क्या होता है। The next आ रहे हैं, the next layer has a lesser amount of humus but more of minerals. इससे नीचे वाली जो लेयर होती है टॉप सॉइल के, उसमें ह्यूमस जो होता है वो कम होता है बट मिनरल्स ज़्यादा होते हैं। This layer is generally harder and more compact and it is called the B horizon और the middle layer.
As compare to A horizon ये लेयर जो होती है वो हार्ड होती है है ना, और कॉम्पैक्ट, वो पोरस थी, ये कॉम्पैक्ट होगी, टाइटली बाउंड होते हैं यहाँ पर पार्टिकल्स जो होते हैं, ठीक है ना। फिर और इसे जो कहा, क्या कहा जाता है, बी होरिजन या मिडिल लेयर जो है ये सॉइल की कही जाती है। Then next the third layer is C horizon. जो नेक्स्ट लेयर है वो क्या कहलाती है, सी होरिजन कहलाती है, which is makeup of small lumps of rock with cracks and crevices. यहाँ पर क्या होते हैं, स्मॉल लम्स होते हैं, छोटे छोटे ऐसे टुकड़े, मतलब आ, जो मिट्टी के बन जाते हैं ना, ढेले जिसको हम बोलते हैं, है ना, मतलब कि सॉइल जो होती है वो सॉलिड फॉर्म में थोड़ा आने लगती है और क्रैक्स और सर्वाइक्स यहाँ देखने को मिलेंगे। Below this layer this is the bed rock which is hard and difficult to dig with a spade. इसके नीचे जो आ जाएगा वो बेड रॉक आ जाएगी, मतलब सारी पत्थर ही पत्थर आ जाएंगे और हम नॉर्मली उसे स्पेड से नहीं खोद सकते हैं ना, उसके लिए स्पेशल ड्रिलिंग मशीन वगैरह बड़ी बड़ी मशीनें आती हैं, उससे वो निकाली जाती है, ठीक है। Then अब हम आ रहे हैं टाइप ऑफ the soil में। आप लोगों ने खुद ने देखा होगा अलग अलग तरह की सॉइल होती है और अलग अलग तरह के प्लांट्स को ग्रो करने के लिए डिफरेंट टाइप ऑफ सॉइल का यूज़ किया जाता है। तो हम देख रहे हैं soil types. As you know weathering of rocks produce small particles of various material. Weathering मतलब हमें पता है जो रॉक का, का मतलब जब टूटती फूटती है तो उससे अलग अलग तरह के मटेरियल्स फॉर्म होते हैं। These include sandy and clay. इसमें सैंडी सैंड भी होती है, सैंड एंड क्ले और बारीक पार्टिकल्स भी होते हैं। The relative amount of sand and clay depends upon the rock from which the particles were formed. अब देखिए कितने अमाउंट में सैंड होगा या कितने अमाउंट में क्ले होगा, ये किस पे डिपेंड करेगा, उस रॉक पे डिपेंड करेगा जिससे ये सॉइल का फॉर्मेशन हुआ है, है ना। That is the parent rock. और वो क्या कहलाती है, पेरेंट रॉक। मतलब पेरेंट रॉक पे डिपेंड करेगा कि कितने अमाउंट में क्ले होगा और कितने अमाउंट में sand. The mixture of rock particles and humus is called the soil. अब इस तरह के रॉक के पार्टिकल्स के साथ यदि ह्यूमस मिल जाए तो वो सॉइल कहलाती है। ये डेफिनेशन हम पहले भी देख चुके हैं कि रॉक पार्टिकल्स ह्यूमस के साथ जब मिक्स हो जाते हैं, ह्यूमस एंड मिनरल्स के साथ, तो वो सॉइल बन जाती है। Living organism such as bacteria, plant roots and earthworm are also important parts of the any soil. अब देखिए लिविंग ऑर्गेनिज्म, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म उसमें है जैसे कि बैक्टीरिया है, प्लांट की रूट्स है, अर्थवॉर्म है, ये सब भी बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं सॉइल को। आपको पता है अर्थवॉर्म, बैक्टीरिया ये भी क्या करते हैं, प्रोडक्टिविटी, फर्टिलिटी सॉइल की इंक्रीज करते हैं और जो रूट्स होती हैं वो सॉइल को होल्ड करके रखती हैं, तो इनका भी बहुत ही इंपॉर्टेंस है। The soil is classified on the basis of proportion of particles of various sizes. Soil जो है वो कैसे क्लासीफाई की जाती है, पार्टिकल्स के डिफरेंट प्रपोर्शन के बेसिस पे, है ना। अलग-अलग तरह के पार्टिकल्स किस प्रपोर्शन में सॉइल में है, कि क्ले कितना है, सैंड कितना है, है ना, उनका प्रपोर्शन कितना है, कितनी क्वांटिटी है, उसके बेसिस पर सॉइल जो है क्लासीफाई की जाती है। If soil contains greater proportion of big particles it is called the sandy soil. यदि सॉइल में बड़े पार्टिकल्स ज़्यादा हैं तो वो क्या कहलाती है, सैंडी सॉइल कहलाती है, है ना।
अब क्योंकि बड़े पार्टिकल्स जो होते हैं वो सैंडी सॉइल कहलाती है। If the proportion of fine particles relatively high then it is called the clay soil. अब मान लीजिए उसमें यदि छोटे छोटे पार्टिकल्स ज़्यादा हैं तो वो जो सॉइल कहलाएगी वो क्ले सॉइल कहलाएगी। If the amount of large and fine particles is about the same then the soil is called loamy soil. यदि दोनों के अमाउंट जो है वो सेम है, है ना, मतलब कुछ अमाउंट में क्ले है कुछ में सैंड है, है ना, इक्वल अमाउंट में दोनों है, तो वो जो सॉइल कहलाएगी वो लोमी सॉइल कहलाएगी। Thus the soil can be classified as sandy, clay and loamy. और इसके बेसिस पर हमने सॉइल को तीन तरह से डिवाइड किया है। एक है सैंडी सॉइल, दूसरा है क्ले सॉइल और तीसरा है लोमी सॉइल। इनके बारे में डिटेल में हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। इतना आप ध्यान से देखिए, एक बार रीड जरूर करिएगा। जो भी डाउट प्रॉब्लम होने पर आप मुझसे मैसेज करके, कमेंट करके पूछ सकते हैं। Keep study, keep watching. Thank you so much.